सो दोस्तों, इसमें बात करने वाले हैं जो कि Israel country है। जैसा कि आप सभी जानते हैं उसके तरफ से कुछ वैकेंसी आती है जो कि गवर्नमेंट टाइप की रहती है, जिसमें आपको काफ़ी अधिक salary मिलता है प्राइवेट के मुकाबले में। जी हाँ दोस्तों, अब ऐसे में कौन सी वैकेंसी आई हुई है और किस तरह से apply करना है, हालांकि हमने यहाँ पर और भी वीडियो apply किया, जी हाँ दोस्तों, यानी कि दिखाया किस तरह से आपको फॉर्म भरना है। चलिए आपको इसमें दिखाते हैं कैसे आपको क्या एज लिमिट है और क्या क्राइटेरिया और किस तरह से आप apply कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं जो कि NSDC company है, जी हाँ दोस्तों, जो कि इंटरनेशनल गवर्नमेंट के आ, मतलब इंडियन गवर्नमेंट के साथ में कोलैब की है और इसके तरफ से ही आपको यहाँ पर वैकेंसी देखने के लिए मिलता है। तो दोस्तों, जो कि गवर्नमेंट का स्किल इंडिया डिजिटल यहाँ पर ये वेबसाइट है, सिंपली इसी पर आपको देखने के लिए मिल जाता है कुछ इस तरह से फ्रेमवर्क। और यहाँ पर आप देखेंगे NSDC international limited, इसका मतलब यह है कि यह कंपनी यहाँ पर सरकार के साथ में बातचीत करके कोलैब की है और यही कंपनी आपको यहाँ पर भेजेगी काम में। और salary भी बताया गया एक लाख सैंतीस हज़ार दो सौ पचास रुपये पर मंथ। जी हाँ दोस्तों, इंडियन रुपीज़ में आपको salary मिल जाता है। अब इसके अलावा apply करने से पहले दोस्तों इसका कुछ जानकारी आप जॉब डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं। यहाँ पर minimum five year of work experience, जी हाँ दोस्तों, यानी कि कम से कम आपके पास पाँच साल का जो कि यह वर्क है उसमें एक्सपीरियंस रहना चाहिए। वर्क यहाँ पर देख सकते हैं फर्नीचर कारपेंटर, जी हाँ दोस्तों, और यहाँ पर फर्नीचर कारपेंटर दिया हुआ बेसिक। और इसके अलावा नॉलेज आपके पास यहाँ पर बेसिक इंग्लिश होना चाहिए, यानी कि कम से कम आपको कुछ ना कुछ ऐसा मतलब इंग्लिश आना चाहिए जिससे कि आप वहाँ पर बातचीत कर लें। इसके अलावा आपका देख सकते हैं यहाँ पर दिखाया जाता है जो कि आपका एज लिमिट है 25 से 45 साल के बीच में होना चाहिए, तभी आप इसमें apply करेंगे तो आपके पास इंटरव्यू के लिए कॉल आ सकता है। जी हाँ दोस्तों, इसके अलावा आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से physically fit, don't have previous experience of Israel, यानी कि आप फिजिकली फिट होना चाहिए। और पिछले साल का यदि मान लीजिए आपके पास आप कभी भी मतलब Israel country में नहीं गए हैं तो उसकी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आप फिजिकली फिट रहें तो आप इसमें apply कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ और जानकारी नीचे की तरफ दिया गया है, जैसे कि ईमेल आईडी, जिस कंपनी के थ्रू आप जाएंगे उसका ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर जैसे जानकारी भी आपको मिल जाता है। अब बात करते हैं apply के लिए, तो जैसे ही आप apply now वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन खुलेगा कुछ इस तरह से। तो दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, तो आप अपना मोबाइल नंबर डाल करके इसमें लॉगिन कर लेंगे। और लॉगिन करने के बाद से दोस्तों यहाँ पर केवाईसी के लिए बोला जाएगा। तो केवाईसी के लिए क्योंकि यह गवर्नमेंट की वेबसाइट है तो इसमें डरने की बात नहीं है, सिंपली आप आधार नंबर डालिए और आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल करके आप इसको वेरीफाई कर लीजिए, केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद से आपको रिज्यूम बनाना होगा। रिज्यूम बनाने के लिए काफ़ी ऑनलाइन वेबसाइट है दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर पर आ जाएंगे और यहाँ पर आप लिखेंगे रिज्यूम मेकर। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप इतना लिखेंगे रिज्यूम मेकर तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मतलब ये एप्लीकेशन आ जाएगा और आप अपने मोबाइल के मदद से ही बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा डिज़ाइन चाहते हैं वैसा। फॉर एग्जांपल हम लोग कुछ यहाँ पर ओपन करके दिखाते हैं। सो इसमें आप फॉर्मेट देख सकते हैं, कुछ इस तरह से हंड्रेड टेम्पलेट आपको देखने के लिए मिलता है। सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पर जो कि आपका यहाँ पर ये डिटेल है वही फिल करना होता है। जैसे फ़ोटो अपलोड करेंगे तो ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा जहाँ पर लगा हुआ है। इसके अलावा और भी यहाँ पर आप साइज मिनिमाइज कर सकते हैं और भी कंटेंट अपना ऐड कर सकते हैं। कुछ इस तरह से आप अपना रिज्यूम बना करके और इसको पीडीएफ फॉर्मेट में ले लीजिए और पीडीएफ फॉर्मेट में जो कि आपका डॉक्यूमेंट है उसको भी अटैच कर दीजिए, जैसे कि आधार कार्ड। तो दोस्तों जैसे इतना आप यहाँ पर कर देंगे तो वहाँ पर अपलोड करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। अप्लाई जब करेंगे तो ओटीपी डालने के बाद आप बहुत ही आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद से आपको कुछ इस तरह से मैसेज दिखेगा। चलिए आपको दिखाते हैं। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे तो फाइनल प्रिंट के लिए आपको कुछ इस तरह से मैसेज दिखेगा, जैसा कि आपको अभी दिखाते हैं। सो दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस तरह से फ्रेमवर्क लोकेशन इजराइल और यहाँ पर लिखा हुआ है you have successfully apply for this position, यानी कि आपने इस पोजीशन के लिए अप्लाई कर दिया है। और सैलरी आपको देखने के लिए मिल जाता है सोलह point four seven I N R per year, यानी कि ये लाख में दोस्तों एक साल में इतना मतलब मिलेगा। तो कुछ इस तरह से आपको ये वैकेंसी देखने के लिए मिलती है और कैसे अप्लाई करना दोस्तों प्रोसेस भी आपको बता दिया है। यदि आप और भी डिटेल में जाना चाहते हैं तो एक वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लाइव देख सकते हैं कैसे अप्लाई करना है। तो कोई सवाल रह गया हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।